नमस्कार आप देख रहे हैं जी बिजनेस में उब्रजेश और बुलिटिन की शिरुवाद आज की बड़ी खबर से ब्रिक सम्वेलन से पहले आज का देन भारत के लिए काफी एहम रहा है रूस के राष्टपती व्लादिमिर पुतिन और धारमंत्री नरेंद्र मोदी की द्वीपक्षी वारता के बाद दोनों देशों के बीच 16 समझोते हुए भारत रूस के बीच S-400 मिजाइल सिस्टम पर समझोता हो गया है और इस मुद्दे पर मोहर लग गई है इसके साथी कामोव हेलिकॉप्टर खरीदने पर भी बात बन गई है साथी परमालू उर्जा, गैस पाइपलाइन, स्मार्ट सिटी और जहास निर्वान जैसे 16 एहम समझोते हुए इस मौके पर साजा प्रेस कॉन्फरेंस में रूसी भाशा में अपने भाशन की शुरुवात करते हुए पीम मोदी ने कहा कि दोनों देश और करीब आ गए हैं पीम मोदी ने रूसी कहावत भी कही जिसका मतलब था कि एक पुराना दोस्त दो नए दोस्तों से बहतर होता है ये मोदी ने आतंगवाद के मद्दे पर कहा कि भारत रूस दोनों देशों की आतंगवाद पर जीरो टॉलरंस नीती है परीजिल इस्टॉ रजयर स्टंग मे थाज़ प्रीज डॉस्ट लिध कर रस मेरे लोग वर टारिजिंग थ्यूस इक्राइब रहूं मेरेश सोब्द्सम् का था जूर टॉर टॉर तरॉर टॉर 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 स मैं पर इस जा प्रेजिए बारते के लिए कि रॉस बारते कि तुर in dealing with terrorists and their supporters. It gives me great pleasure to welcome President Putin, an old friend of India here in Goa today. As they say in Russian, means an old friend is better than two new friends. Excellency, I am aware of your deep affection for India. In Kudankulam 2 and laying of foundation concrete of Kudankulam 3 and 4, we saw the tangible results of India-Russia cooperation in the field of civil nuclear energy. And with proposed construction of another eight reactors, our wide-ranging cooperation in nuclear energy is set to bring rich dividends for both of us. It also fits in with our needs of energy security, access to high technology and greater localization and manufacturing in India. रूस की सरकारी पेट्रोलियम कंपनी रोस्नेफ्ट ने भारत की दूसरी सबसे बड़ी निची पेट्रोलियम कंपनी एसार ओयल के अधिगरहन का आज करार किया. औरी तरह नाकद लेंदेन के आदार पर हुए इस सौदे का मूली करीब तेरा अरब डॉलर आँका जा रहा है. रोस्नेफ्ट ने एसार ओयल की रिफाइनरी, बंदरगा और पेट्रोल कारुबार में 99 प्रतिश्यत हिस्सेदारी खरीदी है. इसी तरह नीदरलिंड के ट्राफिगूरा, समू और रूस की युनाइटिट कैपिटल पार्टनर्स ने बाकी 49 परसेंट हिस्सेदारी में बराबर की भागिदारी का सौदा किया है. इसके अलाबा, इरान से खरीदे गए कच्चे तेल का करीब 3 अरब डॉलर का बकाया भी एसार ओयल के खाते में ही बना रहेगा. इसके अलाबा, एसार को वाडिनार पोर्ट के लिए 13,300 करोड रुपए और मिलेंगे. एसार ओयल की एंटरप्राइस वैल्यू 32,800 करोड रुपए है, ये डील पूरी तरह कैश में होगी, जो साल 2017 की पहली तिमाही तक पूरी हो सकती है. रुसनेफ्ट, एसार के बीच डील पर, एसार ग्रुप के डारेक्टर प्रशांद रुया ने कहा है कि ये करार बड़ी काम्याबी है, उन्होंने ये भी कहा कि इस डील से देश में सबसे बड़ा विदेशी निवेश होगा. रुस्त है कि रुबेश में सबस्दी कि विड़ा होना. ट्र indoix steeds स्टेल के लिघ्यों Office वो जाजे युणर। करक्तों कि युइंट उगल दो नाजनी। जरी एंट टीरिया जो था रखेर всем ह yüz कि मुझ करवक था एंट पूनिय। स्पत्राइब को राखे में पूरिए अप इस यू है India. The transaction is expected to be completed by the end of this year. Obviously, this will be subject to the customary regulatory approvals. प्रमुख है वो है डिफेंस डील्स, बिक टिकट डिफेंस डील्स होई हैं और इसी पर बात करने के लिए मैं साथ खास मेमान स्टूडियो में रिटार्इड मेजर जनरल बिशंबर दियाल जी हैं चेर्मन नाशनल कांसिल ऑफ डिफेंस और एरोप स्पेस बहुत स्वागत है सर आपका उमीद की जा रही थी और पहले से ही यह अनुमान लगाया जा रहा था कि इस बार बड़ी डिफेंस डील्स होने वाली है भारत और उसके बीच में सबसे एहम और जो नज़र थी लोगों की वो ट्राइंफ पर थी एर डिफेंस सिस्टम पर आपको लगता है इसके भी मुल्क को खासकर जब भारत को आज अगर खत्रा है तो किसी किसम के जो परमानू शक्तिया है जैसे पाकिस्तान है उसके पास परमानू शक्ति है पाकिस्तान के पास कुछ ऐसे ऐलिमेंस भी हैं जो इसका मिस्यूज कर सकते हैं किसी उस पर मैं समझता हूँ S-400 के बाद इसको बहुत सिक्यूर फील करना चाहिए जो ये एंटी जो एंटी टैरिस्ट आपरेशन्स है और हर बात पे जो पाकिस्तान ब्लैक मिल करता है इंडिया को आन ऑन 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 परमानू ऑन न्यूक्लियर पावर वो मैं समस्ता हूँ काफी है तक इससे न्यूटलाइज होएगा S-400 की सबसे खुबी है कि S-400 एंटी मिजाइल सिस्टम है तो एंटी एक्राफ्ट, एंटी मिजाइल किसी किसम से भी 400 किलोमेटर रेंज है जो कि पाकिस्तान के हर बड़े उसको कवर करती है पाकिस्तान की पूरी विट्थ मैक्सिम 700 किलोमेटर है तो पूरा पाकिस्तान जो 400 का करार हुआ है भारत और रूस के बीच में चाहना के पास S300 है उससे ज़्यादा एडवांस सिस्टम ये माना जाता है S300 जो है वो 90s की टेक्नोजी पर बना हुआ सिस्टम है और भारत को भी शुरू में 2001, 2002 के अंदर रश्या ने हमको आफर किया था लेकिन S400 लेटेस्ट टेक्नोजी पर डिपेंडेंट है स्टेल्थ टेक्नोजी को भी किसी अद्ट टेक्ल करता है तो S400 जो है S300 से कहीं बेतर टेक्नोजी है और मैं समझता हूँ कि इसका जो हाफ पोशेन है जब इंडिया में अन्जिफेक्चर होएगा तो इंडिया के अंदर भी इसके अंदर जो वेंडर बेस बने गा एक हमारे इंदर जो टेक्नोजीकल बेस बनेगा डिफेंस के अंदर वो एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है इस से जी हम आसाथ दरें तरेंजा चुड़ रहे हैं फोन लाइन पर बहुत बड़ा एक समझवता S.R. और रोसनेक्ट के बीच में भी हुआ है सर इस समझवते को कैसे देखते है हाँ बड़ा समझवता है और ये वाइन सेक्टर में हाला कि 100% फॉरेन इंवेस्मेंट काफी अरसे से उसकी जाज़त थी लेकिन पहली बार हुआ है कि डाउन स्टीम के अंदर रिफाइनिंग के अंदर कोई और रीटेल के अंदर कोई बड़ी विदेशी कंपनी इतना भारी जो है वो इन्वेस्मेंट लेके आ रही है और साथ साथ यह है कि इतनी बड़ी इस्सेदारी एक यूनिट के अंदर ले रही है लिएकर यहां यहां यह हमको दियान रखना पड़ेगा कि जो रॉसनेस है रश्या की बहुत बड़ी कंपनी है उनकी मुक्य वज़े यहां पर आने की यह है कि भारत एक बहुत बड़ा बाजार है और उनको दिखता है कि वही यह रेडिमेड रिफाइनरी और रेडिमेड उनके डाईजा लाइसेस आउटलेट के यह तो आपको मिली जाते है और साथ-साथ यह है कि जो रिफाइनरी को कच्छे तेल की जो जरूरत होगी तो वो क्योंकि उनके अपने भंडार है वहाँ से वो सप्लाई करेंगे तो डिमांड कच्छे तेल की डिमांड की सिक्यूरिटी उनको चाहिए अपनी अर्तवता के लिए उसको काफी हद तक वो इस डील से मिलती है और दूसी तरफ जो भारत को जो रिफाइनरी में उनको जो है सप्लाई की गारेंटी चाहिए वो भी उनको मिल जाती है तो कुन मिलाकर के उनके लिए तो बहुत भारी विन्विन है और जहां तक भारती है जो ओयल सेक्टर है उसके लिए इसकी सबसे बड़ी एमित यह है कि पहली बात एक विदेशी कंपनी जो है वो आ रही है और वो नई चीज लेकर के आएगी तो पूरी जो ओयल सेक्टर भारत का है उसके अंदर भारी हलचल आने वाली है बिल्कुर प्रशांद रोही है अभी कहा थे कि चार से पांच परसंट की दर से ग्रोथ हो रही है इस सेक्टर में और रोसनिफ्ट के आने के बाद जाहिड सी बात है इसमें और तेजी देखी जा सकती है नरेंजी आपको लगता है कि रोसनिफ्ट को भी इस से कहीं न कहीं फायदा क्योंकि जो प्रमुक ओयल कंपनी है रशा की और वहां पर भी अपने देखा था कि काफी स्लम चल रहा था इसकी वाज़े से रशन एकोनॉमिक को भी काफी जोर का जटका लगा था भारत में आने और अपना विस्तार करें और भारत आज की तारीख में ओयल के मसले में दुनिया की फास्टर गॉइंग मार्केट है अच्छा एसार के लिए जो परशाद हुई है का आपने जिक्र किया उनकी तो मजबूरी थी क्योंकि उनके इतने जादा कर्जे हो चुके थे वो तो उनक बेच करके निकलना पड़ा वरना एज रिफाइंजी आज की तारीख में जो फास्टर गॉइंग सेक्टर है का इंडिया के अंदर और जो तीर साबसे फास्टर गॉइंग सेक्टर है उसको कौन निकल कि उसमें से जाता है इनकी तो मजबूरी हो गई लेकिन अब यह को पै काईर की कंपनी इतनी बड़ी भारत में आई है तो इससे यह रोगा कि जो और कंपनियां है विदेशों की अब भारत की तरफ नजर करेंगी इसलिए नजर करेंगी को यहां पर आकर रिफाइनिंग की कैपैसिटी बिल्ड़ अप करें इन्वेस्मेंट करें रिटेल के कि उससे भारत का जो पूरा धरातल है तेल का खास्तोर से जो रिटेल का धरातल है उसने अब काफी हल चलाएगी और परिवर्टन आएगा